बाद में जैसे वो बचकर भाग रहे थे और जैसे ईडी का सम्मान आता था तो वो विधानसभा का सत्र बुला लेता था। अगर उसने कोई पाप नहीं किया होता, अगर वो सच्चा ईमानदार होता तो वो ईडी के पास जाता, सारी बातों का जवाब देता और सारे सबूत दिखाता कि मैंने ऐसा कोई पाप नहीं किया। मैं अभी देख रहा था, उनके नेता कह रहे थे कि क्योंकि arvindkejriwal इतने बड़े लीडर हैं और वो देश में मोदी जी का मुकाबला कर रहे हैं, इसलिए हम लोग उनसे डर गए। ये बात अगर कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होती है, क्या वहां पर ये दलील को आप उधर रखेंगे? नहीं रख सकते। आपको बताना पड़ेगा कि आपने होलसेलर का कमीशन 2% से 12% क्यों किया, उसका कारण क्या है? क्योंकि यही सारा घोटाला था। जो 2% कमीशन चलता था, आपने सारे मार्केटिंग करने वालों के ऊपर, आपने सारे शराब बनाने वालों के ऊपर में दबाव डाला कि हमारे लोगों को 12% कमीशन दिया जाए। यानी कि अगर 10,000 करोड़ रुपए की शराब बिकती है तो उसमें 1200 करोड़ रुपए सीधा-सीधा कमीशन arvindkejriwal की जेब में जाता था। ये बहुत बड़ा घोटाला था। ये घोटाला आज जो है सामने आया है। आज arvindkejriwal की गिरफ्तारी मैं समझता हूं देश के न्याय के सुनहरी अक्षरों में लिखी जाएगी। और मैं ये ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि उसको पूरी सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि हजारों महिलाओं ने, हजारों आदमियों ने शराब के एवज में अपने घर को तबाह किया। उसका अगर किसी को श्रेय जाता है तो वो arvindkejriwal को जाता है। इसलिए मैं आम आदमी पार्टी से कहना चाहता हूं, ये ड्रामा करना बंद करें। आपका नेता पूरी तरीके से दोषी है और उसको दुनिया की कोई भी वकील, कोई भी बड़ा से बड़ा वकील, जितना मर्जी वो बड़ा खड़ा कर ले, उनको नहीं बचा पाएगी।
सर, आम आदमी पार्टी का ये भी कहना है, जैसे सौरभ भारद्वाज ने बोला कि उनका विचार नष्ट नहीं होगा, हर घर से केजरीवाल निकलेगा।
उनका विचार arvindkejriwal का था क्या? दिल्ली में 10 साल में आप अगर, आप भी दिल्ली रहते हैं, मैं भी दिल्ली रहता हूं, दिल्ली में विकास कहाँ किया केजरीवाल ने? मैं फ्री करूंगा, मैं ये फ्री करूंगा, वो फ्री करूंगा, मगर उसके बाद भी फ्री कुछ नहीं किया। केजरीवाल का विचार था कि शराब पॉलिसी लेके आएंगे, उसमें घोटाला करेंगे, ये केजरीवाल का विचार था। अगर सौरभ भारद्वाज का ये कहना है कि शराब पॉलिसी दोबारा लेके आएंगे, हम arvindkejriwal के विचार को दोबारा लेके आएंगे, तो ये उसकी गलतफहमी है। दिल्ली में ऐसी शराब पॉलिसी कभी नहीं आएगी जिसमें आप लोग कोई घोटाला करने का विचार रखते हो।